चलिए आज हम आप लोगों को ग्रीगोरी स्रीज पूफ करने सिखाते हैं। ग्रीगोरी स्रीज पार्ट वन के यानि फस्ट येर के छात्र के लिए बहुत इंपोर्टेंट है। और इसे पूरी ध्यान से उन्हें सीखना चाहिए। जो बच्चे पार्ट वन के हैं। उन्हें पूरा वीडियो एकदम इमानदारी से देखना है। ग्रीगोरी स्रीज इसका स्टेटमेंट है। इप थीटा इस ग्रेटर देन और इक्वल तू मैनस पारफूर और लेजन और इक्वल तू पारफूर देन थीटा इसको प्रूब करने के लिए इसको प्रूब करने के लिए आपको कुछ बेसिक चीज जानना चाहिए। जैसे आपको सबसे पहले ये आना चाहिए कि e to the power i थीटा को हम लोग cos थीटा प्लस i sin थीटा लिखते हैं। e to the power minus i थीटा को cos थीटा minus i sin थीटा लिखते हैं। log 1 plus x co x minus x square by 2 plus x q by 3 minus x 4 by 4 plus dot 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 2 infinity. उसी तरह log 1 minus x को minus x minus x square by 2 minus x q by 3 minus x 4 by 4 minus dot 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 to infinity. ये लिख सकते हैं। और एक फॉर्मूला आप लोग को याद रखना है। log m by n को log m minus log n इस ग्रिगोरी स्रीज को प्रूफ करने के लिए आपको ये सारी बात हैं। आनी चाहिए। तब आपको मेरी हर बात असपर्स धंग से समझने आएगी। एक बार फिर देख लिए, cos theta plus i sin theta ही e to the power i theta है, cos theta minus i sin theta e power minus i sin theta है, log 1 plus x को x minus x square by 2 plus x q by 3 minus x 4 by 4 plus dot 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 to infinity. उसी तरह log 1 minus x को अगर हम expand करते हैं, तो minus x minus x square by 2 minus x q by 3 minus x 4 by 4 dot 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 to infinity. और log m binary basic formula ये तो आपे level 12 से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि log m minus log n, log में अगर divide होता है तो वो minus हो जाता है। इन सारी चीजों को समझने के बाद चलिए इसे रहने देता हूँ, इन सारी चीजों को समझने के बाद आप इसे आसानी से प्रूफ कर सकते हैं। तो चलिए मैं सुरू करता हूँ इसका प्रूफ। आप इमांदारी से देखिए कि मैंने सारे बाते साप साप लिख रखी है। अब आपको एक एक चीज में समझाता हूँ, हम जानते हैं e पे पावर i theta cos theta plus i sin theta होता है और e पे पावर minus i theta is equal to cos theta minus i sin theta होता है। अगर हम इस दोनों को बटे करें, इस दोनों को एक दूसरे से डिवाइड करें, e to the power i theta upon e to the power minus i theta, तो क्या होगा? cos theta plus i sin theta upon cos theta minus i sin theta. इस system तक समझने में कोई दिकत नहीं होनी चाहिए, यह basic है, यह हम जानते हैं उसको एक उसरे को बटे करने हैं। इससे क्या होता है? यह उपर जाएगा, नीचे से उपर जाएगा, sin change करेगा, इसका मतलब e power i theta plus i theta और इसमें मैंने क्या क्या? यह उपर नीचे same change, जैनि cos theta से उपर नीचे divide किया, जो आपका है, आप equation में या किसी भी term में, अगर समझन चीज़ से उपर नीचे divide करते हैं, तो कोई फरक नहीं पड़ता है, तो cos theta plus i sin theta upon cos theta minus i sin theta को उपर नीचे हमने cos theta से divide किया, इससे फाइदा क्या होगा? वो देखिए next step, अगर हम इसको divide करते हैं particularly, तो यह 1 हो जाता, 1 minus i sin theta बटे cos theta, तो 1 plus i 10 theta, उसे हम भी सकते हैं, 1 plus i 10 theta, उसी तरह 1 minus i 10 theta, इस system को समझने में कोई दिक्कर नहीं होनी चाहिए, सिर्फ हमने उपर नीचे cos से divide किया, अब होता है, इपर power i theta plus i theta, यहीं इपर power 2i theta, इपर power 2i theta is equal 1 minus i 10 theta बटे 1 plus i 10 theta, इसके बाद हमारा next step क्या होता है, उसे ध्यान देना है, अब हम दोनों तरफ log लेगे, log लगाते हैं, taking logarithm both sides, तो हमको मिलता है, log e to the power 2i theta is equal to log 1 plus i 10 theta बटे 1 minus i 10 theta, देखिए, वहीं लिखा हमें है, log e to the power 2i theta is equal to log 1 plus i 10 theta upon 1 minus i 10 theta, अब simple सा रूल है, जो power होता है, log में, वह आगे आता है, तो power आगे आया, 2i theta आगे आगे, log e to the power, log e to the power, log m by n का फर्मूला यहां हमने यूज किया, log 1 plus i 10 theta upon 1 minus i 10 theta, यहीं log m by n रहेगा, तो उसके बादिशन हम लो, log m minus log m, इसी फर्मूले का यूज करके हमने, इसको लिखा 2i theta log e to the power, log e to the power, log 1 plus i 10 theta, बेसी, मैनस, log 1 minus i 10 theta, इससे क्या फायदा हुआ, यह फायदा अब हमें आगे देखेगा, अब चलिए, इन सारे बातों को यहां पर रोपते हैं, अब आगे इस चीज़ को ध्यान से देखना है आप लोगों को, इधर क्या होता है, 2i theta, log e का 1, कोई भी बता सकता है, 1 होता है, यह 1 into 2i theta, 2i theta, log 1 plus x, इसे हम लोग x की तरह बात करते हैं, log 1 plus x का expansion देखे, x minus x square by 2 plus x 2 by 3, इसी चीज़ को यहां यूज़ करते हैं, यहां मारा x है i 10 theta, x minus x square by 2 plus x 2 by 3, minus x 4 by 4 dot order to infinity, यह इसका expansion है, इसको हमने यहां पर expand किया, अब रही बाद, log 1 minus, यहां लाया, और यह जो लिखा है log 1 minus i 10 theta, इसको हम लोग express करते हैं, फिर इस formula के आधार पर, log 1 minus x पर, आ रहे होगी बात, कुछ नहीं है, इसे सब basic चीज़ आप जान जानने के बाद, आपको जानकारी है, तो आप इसे आसानी से समझ सकते हैं, 2i theta, 2i theta, कोई चल नहीं, equal to, पहले से step को हूब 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 मैंने उतार दिया, आप बहुत से देखिए, हूब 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 मैंने इसको उतार दिया, फिर minus से bracket थोड़ा, अगर minus से bracket थोड़ते हैं, तो सारा चीज़ देखिए, यह सारा minus में है, तो bracket तूटने के यह और यह सेम चीज़ है, i10 theta, i10 theta, 2i10 theta, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, अगर मेरा वीडियो फूड़ देखने के बाद, अगर आपको कोई प्रॉब्लम रहता है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ताकि मैं उसक को समधाने के लिए अलग से कोई सप्लिमेंटी बनाने की कोशिश करूँगा, फिर याल आप देखेंगे, इतना इतना सैम चीज़े, 2i10, यह दोनों कट गया, कुछ नहीं बचा, नेक्स्ट यह दोनों सैम है, तो इस 2 इतना आपन 3, 2i10, ठीक, फिर नेक्स्ट यह दोनों क इसके बाद दिखें, अगला इस ते बोता है, 2i थीटा, इतना पलस, इतना आपन 3, इतना आपन 5, मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ इसको एक्स्पेंड कर रहे हैं, 2i10 थीटा, 2i to the power 3, iq10 q थीटा, प्लस, 2i5, 105 थीटा, उसको एक्स्पेंड कर दिए, अब आप देखेंगे, 2i थीटा, हो बहु नीचे आ रहा है, 2i10 थीटा, मैनस, यह मैनस कहां से है, उसको ध्यान से देखें, यहाँ पर जो गौर किजिए, यहाँ जो iq है, iq को कोई भी बता सकता है, कि iq को हम लिख सकते हैं, i2 into i, और i2 का मैनस दोन होता है, into i, यानि मैनस i, आप इसी मैनस i को समझेए, यह iq को हम लोग मैनस i लिख लिए, पलस, फिर i5 है, उसी तरह i5 का अगर explanation आप देखें, i पर पावर 5 होता है, i4 into i, i4 का मतलब 1 into i, यानि i, इसलिए यहाँ पर साइन मैनस हो गया, जबकि यहाँ पर पलस ही रहा, next step अगर अगला देखते हैं, जिसे 5 के बाद 7 बाबा बचेगा, तो इसलिए हमने समझने के लिए इसे लिख दिया है, कि 2i 10 to the power 7 upon 7, यह सारा term आपको समझ में आ गया होगा, अब देखिए, इसके explanation के बाद, इतना सा लिखने के बाद, आपको यह समझ में आएगा, कि 2i थीटा is equal to इतना minus 10, इसमें हो चुकी मैंने 3 कोमन ले लिया है, इतना upon 3, इतना upon 5, इतना upon 7, दो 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 इसमें समें मैंने 2i, 2i, 2i देखके कोमन ले लिया, 2i और 2i केंसी, बचा कितना थीटा, थीटा equal to 10 थीटा minus 10 Q थीटा by 3, plus 10 5 थीटा by 5, minus 10 7 थीटा by 7, दो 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 इंफिनिटी, यह सारी चीजें आपको समझ में आ गए होगी, यही था हमें प्रूफ करना, अब गौर से देखें, जो आपको प्रूफ करना था, यही स्टेटमेंट था, अब आपको समझ में आ गय थीटा किया, और आगया, थीटा equal to 10 थीटा minus 10 Q थीटा by 3, plus 10 5 थीटा by 5, minus 10 7 थीटा by 7, plus dot dot dot, to infinity, अब इसमें कोरलरी, इतना तक में तो कोई प्रूब्रम नहीं होना चाहिए, अब मैं आपको इसकी कोरलरी दिखाता हूँ, एक्चुली, इसी सवाल में अगर हम 10 थीटा की जिगए पर X फूट करना चाहिए, तो क्या होता है, एक्चुली यह जो मेरा, यह आपने गौर किया होगा, इसमें थीटा के बारे में restriction है, यह minus 5 by 4 से 5 by 4 के बीच है, तो उसी तरह अगर 10 थीटा minus 5 by 4 से 5 by 4 के बीच है, तो X हम इस समाझए सकते हैं, आप देखें, 10 थीटा की जिगए पर X रखना चाहते हैं, तो थीटा की जिगए क्या होगा, मैंनस 1 से 1 के बीच देखिए ये बहुत छोटा-छोटा लिखा होता है एक ही बार में पूरा सब चीज समझाना होता है ताकि आपकी मेजर में बनी रहे हैं इसलिए आप इसे गौर से देखें हमें एक-एक लाइन समझाते में गए पहले से अगर मैं सब लिख के रखा होता तो आप गिजगीजगी हो जाता तो फिर आपको समझने में दिक्कत होती आप बेसिकली समझते चाहेंगे कि कैसे कैसे ये हुआ है अगर इसमें कोई प्रोब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखे ही है ताकि मैं आगे इसके लिए और कुछ इंप्रूब करके आपको दूँ तब तक के लिए आप इसका दिन कीज़ें